प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नौ साल पूरे होने पर अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में जो कार्य योजना तैयार होगी, इसकी अध्यक्षता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव सुनील बंसल करेंगे। हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री गिरीश यादव जी। सर, अगर बात करें तो सुनील बंसल के अनुभव को उत्तर प्रदेश में एक बार फिर से इस्तेमाल किया जा रहा है और पीएम के कार्यकाल को जो नौ साल पूरे हुए उसकी पूरी जो कार्य योजना है सुनील बंसल तैयार करेंगे। किस तरीके से आप लोग देखते हैं?
निश्चित रूप से इस कार्य योजना से और माननीय राष्ट्रीय महामंत्री का जो अनुभव है संगठन में, उसका पार्टी को बहुत लाभ मिलेगा। और हमको एक अवसर ये भी प्राप्त होगा कि हम गांव-गांव जनता से हमारा निरंतर संवाद होगा और जो जनकल्याणकारी योजनाएं हमारी केंद्र की सरकार, प्रदेश की सरकार भी चलाई है, उन तक जनता तक उसको जागरूक करना, उनको बताना और पहुंची है कि नहीं पहुंची, उसकी वस्तुस्थितियों को समझना और उसको पहुंचाने का प्रयास करना, इन सब का बहुत बड़ा लाभ होगा। निश्चित रूप से इस कार्य योजना से पूरे देश में लाभ मिलेगा।
तो चूंकि अगर बात करें तो सुनील बंसल जी उत्तर प्रदेश के संगठन महामंत्री भी रहे, उनके नेतृत्व में 2019 का चुनाव हो या फिर अगर बात करें 2017 का विधानसभा चुनाव हो, वहां पे लड़ा गया था। अब उनके ही अनुभव का एक बार फिर से उत्तर प्रदेश में इस्तेमाल किया जा रहा है। आप लोगों को भी इस पूरे कार्य योजना में शामिल होना है, किस तरीके से आप लोग शामिल होंगे और कैसे उनके अनुभव का फायदा मिलेगा?
देखिए, ये शीर्ष पार्टी नेतृत्व जो है सभी जिम्मेदारियां तय करता है, चाहे वो मंत्री की क्या जिम्मेदारी रहेगी, विधायक की क्या, सांसद की क्या, जहाँ जहाँ हम लोगों को लगाया जाएगा पार्टी के नेतृत्व में, हम लोग वहाँ काम करना प्रारंभ करेंगे। मुझे लगता है कि ये जो कार्य योजना बनी है इससे बहुत लाभ मिलने वाला है, पार्टी को बहुत लाभ मिलना और आगामी 2024 के चुनाव में भी इसको हम सबको बहुत लाभ मिलेगा।
सर, एक सवाल और है, अगर बात करें तो कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार बनी है, कल शपथ ग्रहण समारोह है। उत्तर प्रदेश से अखिलेश यादव को तो आमंत्रित किया है कांग्रेस पार्टी ने, लेकिन मायावती को नहीं आमंत्रित किया है।
<laughs> अब ये कांग्रेस पार्टी का अपना निजी विचार है, लेकिन मुझे लगता है कि आमंत्रित करना चाहिए।
विपक्षी एकता बनाने की कोशिश भी है, कल तमाम सारे देश भर के नेता जुटेंगे कर्नाटका में।
देखिए, 2019 में भी विपक्षी एकता बनाए थे, पश्चिम बंगाल से लेके आंध्रा से लेके और बिहार से लेके तमाम बनाए थे। कोई विपक्षी एकता से किसी दल को मतलब जो जनमत मिलता है उसको जनमत से रोका नहीं जा सकता, क्योंकि जो जनता का जनादेश होता है लोकतंत्र में वो सबसे बड़ा होता है और मुझे लगता है जनता का जनादेश स्वीकार करना चाहिए। अखिलेश यादव लगातार इस बात को प्रयास कर रहे हैं कि विपक्षी एकता करके हम जनता के जनादेश को रोक लेंगे, लेकिन मैं उनको इस बात को बताना चाहता हूं कि जनादेश वरासत और विरासत के आधार पर नहीं मिलती। जनता का जनादेश जो मिला है भारतीय जनता पार्टी के वैचारिक विचारधाराओं के आधार पर मिला है और वो लगातार मिल रहा है। उनके मुख्यमंत्री रहते 2000 आपने देखा होगा कि 12 में वो मुख्यमंत्री थे, 14 में लोकसभा का चुनाव हुआ, जनमत मिला भारतीय जनता पार्टी को। फिर 2017 में चुनाव हुआ विधानसभा का उत्तर प्रदेश में, 325 सीटें भारतीय जनता पार्टी जीती। 2019 में हुआ, आपने देखा कि जनमत भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आया। इसके बाद जिला पंचायतों के चुनाव हुए, स्थानीय निकाय एमएलसी के चुनाव हुए जो लोकल बॉडी के होते हैं, ब्लॉक प्रमुख के चुनाव हुए, तो सब में, और अभी आपने देखा हाल में ही नगर पालिका नगर निगमों में चुनाव हुए, तो जनमत भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आ रहा है। तो अखिलेश यादव को इस बात को स्वीकार कर लेना चाहिए।
कल कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे और कहे कि और मेहनत करो और BJP को कायरों की भी पार्टी का है।
देखिए, ये तो एक तरह से कहा जाए कि लोकतंत्र में हर समय कोई भी दल हो, किसी को संसदीय भाषा का उपयोग करना चाहिए। अखिलेश यादव लगातार असंसदीय भाषा का प्रयोग करते हैं, इसका खामियाजा, इसका जवाब जनता उनको देती रहती है। आपने देखा होगा वो तो अपने पिता से भी माइक छोड़ चुके हैं, तो उनसे और क्या कल्पना कर सकते हैं। वो अपने चाचा के साथ कैसा दुर्व्यवहार कर चुके हैं। तो इसीलिए उनको जनता जो है जब चुनाव आता है तो उसको जो है मोहर लगाकर उसका जवाब उनको दे देती है, और आगे आने वाले दिनों में भी उनको इसका जवाब मिलेगा।
कल मायावती ने भी समीक्षा बैठक की और कहा कि बसपा अकेले 2024 का लोकसभा चुनाव लड़ेगी, क्या BJP को इससे बेहतर फायदा मिलेगा?
देखिए, हम किसी के फायदे और नुकसान के बात नहीं जानते, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का एक संगठनात्मक ढांचा है और हमारे कार्यकर्ता जो संगठन हमारे बूथ की इकाई है, शक्ति केंद्र के संयोजक हैं, मंडल के अध्यक्ष हैं, इन सब के आधार पर हमारा कार्यकर्ता हर समय चुनाव के लिए तैयार रहता है। हम कोई भी परिस्थिति हो, हम इसका कोई इंतजार नहीं करते। हमारे कार्यकर्ता हर समय चुनाव के लिए तैयार रहते हैं और हम हमारे ही कार्यकर्ता एक भारतीय जनता पार्टी का ही एक ऐसा दल है जिसके कार्यकर्ता जनता से हर समय संवाद बनाए रखते हैं। और दल सपा, बसपा, कांग्रेस, कम्युनिस्ट जो भी है, वो चुनाव आने के समय वो संपर्क संबंध बनाते हैं। तो इसलिए मैं इस आधार पर कर सकता हूँ, कोई भी कहीं भी किसी भी प्रकार का गठबंधन कर ले, कोई रोकने के लिए वो बना ले, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है भारतीय जनता पार्टी पर। भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं के आधार पर निचली इकाई तक हमारा पूरा गठन है, उसके आधार पर मैं पुनः इस बात को कह सकता हूँ, 2024 में पूरे उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का परचम फहरेगा, उसी के साथ साथ पूरे देश में भी फहरेगा।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री गिरीश यादव, जो कि तमाम सारे मुद्दों पर ABP Ganga से खास बातचीत की। कृष्ण रोहित के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।